आज मैं अपनी रेसिपी में लेकर के आई हूँ सर्दियों की खास मिठाई प्रोटीन से भरपूर बहुत ही स्वादिष्ट लड्डू। और आज मैं इनको इतने सरल तरीके से बताऊँगी आपको कि इसे कोई भी आसानी से घर पर बना सकता है। तो चलिए फिर बनाते हैं आज ड्राई फ्रूट के लड्डू। लड्डू बनाने के लिए सबसे पहले हमें कौन कौन सी मेवा चाहिए वो आपको बताते हैं। लड्डू बनाने के लिए आपने ड्राई फ्रूट अपने हिसाब से ले सकते हो, जैसे बादाम, काजू, थोड़ी किशमिश है, गोंद है, जो भी आपको पसंद है वो आप इसमें डाल सकते हो।
अपने पिंड खजूर के साथ भी बना सकते हो, चीनी के साथ भी बना सकते हो। तो आज तो मैं आपके लिए गुड़ के लेकर के आई हूँ। तो सबसे पहले क्या करना है, ये गुड़ ले लेते हैं और गुड़ की मात्रा आप कम ज़्यादा कर सकते हो। इसमें अगर आप पसंद करते हो तो थोड़ा इसमें ज़्यादा भी डाल सकते हो या फिर इसमें कम भी डाल सकते हो। तो बस इस तरह से देख लीजिए, मैंने गुड़ को क्या है चाकू की सहायता से बारीक बारीक काट लिया है। किसी भी भारी बर्तन से आप इनको तोड़ लीजिए या फिर आप चाकू से इसको काट लीजिए। अब सबसे पहले चूल्हे पर कढ़ाई को रखेंगे, उसमें डाल देते हैं एक चम्मच भर कर के घी। घी डालने के बाद में ही मैंने बादाम को काट के रख लिया था। बादाम इसमें थोड़ी मोटी मोटी काटनी है, यानी कि बहुत ज़्यादा बारीक नहीं काटना है ड्राई फ्रूट को या इस लड्डू में। तो बस इस तरह से आप बड़ा बड़ा सा बादाम को काट लीजिए और धीमी धीमी आंच पर उसको भून लीजिए। अब मैंने डाल दिए हैं काजू। तो काजू को भी इस तरह से काट करके हम धीमे धीमे भून लेते हैं। तो मेवा जो भूनने हम जा रहे हैं वो हम उसी हिसाब से भूनेंगे कि जिस मेवा में जितना ज़्यादा समय लगता है तो पहले हम उसको डालेंगे। तो बादाम में थोड़ा सा समय ज़्यादा लगता है तो इसलिए मैंने बादाम को पहले डाला है। मैंने इसमें थोड़ा सी डाल दी है पम्पकिन सीड यानी कि कद्दू के बीज। अब थोड़ा डाल देते हैं इसमें हम पिस्ता। तो ड्राई फ्रूट अब आप जिस जिस मात्रा में लड्डू बना रहे हो उस मात्रा में आप ड्राई फ्रूट को घटा बढ़ा सकते हो। तो मैं तो अभी थोड़ा सा ही बना के बता रही हूँ, तो इसलिए मैंने ड्राई फ्रूट को थोड़ा कम कम लिया है। अब धीमी धीमी आंच पर इन सबको अच्छे से भून लेते हैं। अब थोड़ी सी इसमें डाल देते हैं हम किशमिश। तो किशमिश जो होती है वो हम सबसे लास्ट में डालेंगे क्योंकि किशमिश बहुत जल्दी भुन जाती है। अगर ज़्यादा देर तक इसको हम भूनेंगे तो ये जल भी जाएगी। इसे भूनने के बाद में अब इसमें डाल देते हैं हम कस किया हुआ नारियल। तो नारियल को क्या करते हैं कि थोड़ा सा किशमिश से कस करके डालते हैं और इसमें अगर आप काट के भी डाल सकते हो, लेकिन कस किया हुआ नारियल बहुत ही स्वादिष्ट लगता है इन लड्डुओं में। तो बस इस तरह से आप किशमिश से कस करके नारियल को डाल दीजिए। अब बस एक मिनट तक हम इसी तरह उसको और चलाते रहेंगे। एक मिनट में ये सारी मेवा हमारी अच्छे से भुन जाएंगी। याद रखिए कि मेवा जो हम जितनी भी भुने वो धीमी धीमी आंच पर ही भुने। अगर हम तेज़ कर देंगे तो मेवा सारी जल जाएगी, बहुत जल्दी मेवा भुन जाती है। तो बस अब इसको हम बाहर निकाल लेते हैं और निकालने के बाद में अब जो बाकी की बची हुई चीज़ें हैं जैसे खसखस के दाने, गोंद है, मखाना है, तो वो अभी हम और भुनेंगे। तो इसको निकालने के बाद में फिर से कढ़ाई में डाल देते हैं एक चम्मच हम घी। और घी डालने के बाद में अब इसमें डालेंगे हम मखाना। तो मखाने को मैंने काट करके ले लिया है। मखाने को बिना काटे हुए डाल सकते हो। क्या है, काटने के बाद में मखाने के जो अंदर घी भर जाता है तो वो इन लड्डुओं में बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। तो इसलिए मैंने क्या किया है, काट करके मखाना को ले लिया है।
अब थोड़ा मखाना हम चेक करते हैं, आप भी हाथ से इस तरह से चेक कर लीजिए। देखिए मखाना हमारा थोड़ा अच्छे से सॉफ्ट हो गया है, तो एकदम करारा सा लग रहा है। तो बस इस तरह से मखाना अच्छे से भुन चुका है। अब इसे भी हम बाहर निकाल लेते हैं और फिर से उस कढ़ाई में एक चम्मच घी डाल देंगे। तो ये सारे लड्डू बनाने के लिए अब हम घी का ही इस्तेमाल करेंगे। ये लड्डू आप बना करके लंबे समय के लिए रख सकते हो, कोई भी ख़राब नहीं होती है। आप एक आध महीने तक इसको आराम से रख के खा सकते हो। तो अब इसमें डाल दिए मैंने गोंद। तो बस गोंद को धीमी धीमी आंच पर भून लेते हैं। तो मखाना और गोंद आप ज़्यादातर कोशिश करिए कि इसको अलग से ही भूनेंगे। इस तरह से गोंद फूलने लगे तो आप समझ जाइए कि गोंद हमारी अच्छे से भुन चुकी है। अब हम इसको भी बाहर निकाल लेते हैं। तो ये सारी मतलब गोंद और सारी मखाने निकालने के बाद में अब इनको हम चाहें तो मिक्सी में भी पीस सकते हैं, लेकिन अभी मैं एक कटोरी ले लेती हूँ इस तरह से। थोड़ा सा इनको दरदरा रखना है। मिक्सी में कभी-कभी क्या होता है कि ज़्यादा बारीक हो जाता है, तो इसलिए आप कटोरी से इसको दबाते जाइए, बहुत सॉफ्ट होते हैं, ये आसानी से टूट जाएंगे। तो इसी तरह से आप कटोरी करते रहेंगे। तो देखिए थोड़ा सा दरदरा हो गया है, ज़्यादा बारीक भी नहीं हुआ है और हमारा मखाना और गोंद अच्छे से टूट भी गया है। तो बस इस तरह से करने के बाद में अब इसको एक साइड रख देंगे और फिर से चूल्हे की ओर चलते हैं, कढ़ाई को रख देंगे और फिर इसमें डाल देते हैं एक चम्मच भर करके हम घी। तो घी डालने के बाद में अब इसमें डालेंगे थोड़े से हम खसखस के दाने। तो खसखस के दाने डालने के बाद में अब थोड़े से खसखस के दानों को हम भूनेंगे। तो बस इसी तरह धीमी धीमी आंच पर हम थोड़ा सा इसको भून लेते हैं। लड्डुओं को कई तरह से बनाया जाता है, जैसे गुड़ के साथ में, चीनी के साथ में और ये खजूर के साथ में भी बनते हैं। तो आपको जो भी तरीका पसंद हो आप उसमें बना सकते हो। बस इसमें अब हम डाल देते हैं गुड़। तो ये मैंने तोड़ करके गुड़ को रख लिया था, तो गुड़ भी इसमें मिला देंगे। तो गुड़ मिलाने के बाद में अब बहुत ज़्यादा देर तक गुड़ को हमें नहीं पकाना है, बस गुड़ थोड़ा सा पिघलने लगे, यानी कि जो गुड़ हमने डाला है वो अच्छे से पिघल जाए, इतना ही हमें इसको पकाना है। हमारा अच्छे से मेल्ट हो रहा है, तब तक मैं आपसे एक बात कहना चाहती हूँ कि आपको मेरा वीडियो कैसा लगता है। अगर आपको पसंद आता है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर किया करो और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताया करो और लाइक करना तो कभी भूला ही नहीं करो। तो बस इस तरह से गुड़ को पिघलते पिघलते मैंने आपसे छोटी सी बात कह दी है। अब मैंने इसमें डाल दी थी थोड़ी सी सौंठ। तो सौंठ की जगह आप अगर ये लड्डू अगर आप प्रेगनेंसी के बाद महिलाओं को खिला रहे हैं तो आप इसमें कुछ मसाले और ऐड कर सकते हो। जैसे आप इसमें डाल सकते हो छोटी पीपरा मूल आती है वो कूट करके डाल सकते हो, थोड़ी इसमें हल्दी भी मिला सकते हो। तो अभी तो सर्दियों में बच्चों के लिए बना रही हूँ, तो इसलिए मैंने केवल इसमें सौंठ डाली है। अगर आप प्रेगनेंसी के बाद बनाती हो तो आप थोड़ी सी और चीज़ों को इनमें मिला सकते हो। तो बस एक गुड़ अच्छे से मेल्ट हो चुका है। देखिए अब इसमें डाल देते हैं हम ड्राई फ्रूट जो मैंने भून करके रखा था।
वो सारा ड्राई फ्रूट हम इसमें मिला देंगे। और मिलाने के बाद में गैस को कर देते हैं बंद और सारी जो गुड़ के साथ में अच्छे से हम मेवा को मिला लेंगे। सारी चीज़ों को अच्छे से मिलाने के बाद में
को हम गैस से नीचे उतार देते हैं और गरम गरम में ही हम इसके लड्डू बनाएँगे। तो याद रखिए, इसको ठंडा मत होने दीजिए, गरम गरम में ही इसके हम लड्डू बनाते जाएँगे। अगर आपको थोड़ा सा दिक्कत हो रही है, अगर लड्डू बनने में नहीं आती है, तो आप एक काम कर सकते हो कि थोड़ा हाथों पे पानी लगा लीजिए हल्का हल्का सा, और बस हाथ अच्छे से पहुँचते जाइए और इस तरह से बनाते जाइए। बहुत ही आसान होता है इसको बनाना, कोई कठिन काम नहीं है। बस इस तरह हाथों पे ले करके इसको दोनों तरफ से दबाते जाएंगे तो ये लड्डू बढ़िया से बन करके तैयार हो जाएंगे। तो देखिए कितने बढ़िया से लड्डू बने हैं। तो आप भी एक बार इनको ट्राई ज़रूर करिएगा, अपने बच्चों को खिलाइएगा। एक गिलास दूध के साथ में डेली आप बच्चों को इन्हें बना करके खिला सकते हो। बहुत ही फ़ायदेमंद होती हैं, पौष्टिक होती हैं। तो आप इन्हें सर्दियों के मौसम में ज़रूर खिलाइए। आपकी सारी बीमारियों को ये दूर करने वाले लड्डू बन करके तैयार हो चुके हैं। तो आप भी इन्हें बनाइए, खाइए, एंजॉय कीजिए। और अब मेरा वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। ये रहे आपके ड्राई फ्रूट वाले लड्डू।